राम लैला दुर्गा पूजा समीती के ओर से पुरानी विधानसभा मैदान में अयोध्या के श्रीडाम मंदिर की तर्च पर पूजा पंडाल बनाया गया है इस पूजा पंडाल का जारकन की राजिपाल संतोष गंगवार ने आजशनिवार को उद्गाटन किया मौके पर केंद्रिय रक्षा राज्य मंत्री संजे सेट विधायक सिपी सिंग और नवीन जैसवाल मौजूद रहे उद्गाटन के साथ ही मा के दर्शन के लिए पंडाल का पट खोल दिया गया है देवी देवताओं संग मा भवानी का मनुहारी स्वरूप काफी अच्छा लग रहा है अयोध्या धाम में विराजे श्रीडाम की मूर्ती आकर्शन का केंद्र है पूजा पंडाल में 30 फीट उची हनुमान जी की 40 प्रतीमा भी काफी लुभा रही है अध्यक्ष असोग चौधरी और महा सचीव कुनार आजमानी ने बताया कि 12 अक्टूबर तक पंडाल का पट खुला रहेगा भक्तों को हर संभव सरयोग और सुरक्षा देने की समूचित व्यवस्था की गई है सुरक्षा गार्ड के साथ 60 से जादा CCTV कैमरे लगाए गए है फायर और अम्बूलेंस की भी व्यवस्था की गई है पार्किंग की भी सुविधा रहेगी लोगों में काफी उत्सा है और इस उत्सा को देखते ही बन रहा है क्योंकि आज हमारे इस भव्य पंडाल का उद्गाटल हमारे महा महीम राजिपाल जी के दुआरा किया गया और हमारे इस कमीटी के संरक्षक हमारे सांसद वा रक्षा मंतरी स्री संजासेड जी हमारे संरक्षक हमारे हटिया विदानसभा के विदायक स्री नडमीन जायसवाल जी के उपस्थिती में हुई और यह एक मनोरम द्रिश्य है और इस द्रिश्य का अउलोकन करने के लिए पुरे जारकंड के जनता उतावला है और मैं सबसे अपिल भी करता हूं जारकंड के प्रतेक सरधालों से मैं अपिल करता हूं कि एक बार यहां आकर इश्व भव्य मंदिर का जो प्रारूप बनाया गया है उसका अउलोकन जरूर करें अभी आट दिन तक हमारा पुझा पंडाल खुला रहेगा आप बड़े बुजूर्ग बच्चे दिन में ले आए रात को मेला का घ्र जादा रहेगा और जारकंड के चारों तरफ जो भी लोग रहने वाले मैं कहना चाहता हूं अब दिया जाने के लिए आपको 900 किलो मेटर जाना पड़ेगा 900 किलो मेटर आना पड़ेगा आप यहां 100-800 किलो मेटर में ही रामलला का दर्सक्राइब कर से अंदर घुम के आए होंगे रामलला है बजरंग बली है मातारानी और क्या चाहिए पूरे स्रद्वालू को दोख़दी अधाई सुक्ताना है एक तो लग रहा मैं स्वाहिम और आज लग रहा है दोबारा 22 जनुवरी आगया है दोबारा हम त्रेता में आगये हैं और लग रहा अधाम में हम है इस प्रकार के अनुभूती हो रही है बस साक्षात वही है तो कि हमारे धर्म में तुम प्रतिक की पूजा करते हैं माता को किसी ने देखा हैं लिए उनके प्रतिक मान कि पुझा करते हैं उस्ता का लिग्रण देखा लेही हैं तो यह हम लोग धन्य है पूरी राव्छी वासी सांच्चा तो अभी दर्शन हो रहा है और माता रानी को दर्शन भीकता लगता है लोग अभी भूत है आज से ही लोग राए कि इतने अंदर डूब गए हैं तो लोग अभी प्यक्ति नहीं दे पा रहे हैं वो रोमांचे था तो फिर से बढ़ाई नौरात्री की भी और अयोध्या धाम में आपको पधारने की भी धंबेगे हैं जो लोग अयोध्या नहीं चाह पाए हैं वो लोग पांसो वर्सों के संघर्स के बाद अजोध्या में 22 जैन्वरी को स्री राम लाला बिराजबान हुए और उसमें लाखो के संख्या में लोग भगवान राम का दर्सन किये उसी के अनुरूप दुर्गा पूजा के अउसर पर स्री राम लाला पूजा समिती के माध्यम से हम लोग विधान सभा के बगल में यहां भव्य राम लाला का मंदीर का प्रतिरूप बनाने का कार किया है जिसमें शामने हमारे राम लाला बिराजबान है और अंदर में मा दुर्गा बिराजब यहां के जनता से आगरह करूंगा भक्त जनों से कि जो अजोध्या नहीं जा पाए हैं दर्शन कर लें ओह सो यहां आकर स्री राम लला का दर्शन करें और साथ ही साथ राम भक्त हनुमान जी का भी 32 फूट का एक यहां मूर्ति आकरसक का केंद्र है जिसमें 3D का भी कार्ग हो खाने का भी ब्योस्था की गई है राची से न्यूजविंग के लिए मनिश जा की रेपोर्ट डोंट मैरी सेर घर आपको टाइम पर मिलेगा और ऐसा मिलेगा कि आपकी भी बढ़तेंगी यह देखिए सर एवन क्वालिटी के सेमेंट लगा रहा हूं मैं मजबूती का सारा ठेका हम ही लिए है का अरे बॉड़ी भिदावट स्ट्रॉंग बोन किस काम का ए देखिए मजबूत घर चाहिए तो अच्छे सिमेंट के साथ अच्छा सरिया भी लगाईए तब ही तो ऐसा घर बनेगा जो पीडिया परते तो कौन सा टेम्टी लगाए अरे एक ही तो है भारत का सबसे भरोसे मन सलूजा गोल्ड टेम्टी बार्स एक्स्ट्रा स्ट्रॉंग हायर और्थक्वेक रिजिस्टेंस फ्लेक्सिबल बेढ़ बांडिंग विद सिमेंट और सालों का भरोसा निर्मान में मजबूती चाहिए तो अच्छे सिमेंट के साथ लगाए सिर्फ सलूजा गोल्ड टेम्टी अब सही पकड़े हो कॉन्ट्राक्टर बाबू सलूजा गोल्ड टेम्टी बार्स मजबूती सब कुछ है